तो चलिए हम लोग यहाँ पर एक मेथड्स यूज करेंगे square root को फाइंड आउट करने के लिए, जो कि बहुत ही इजी मेथड है और उस मेथड का नाम है आपका repeated subtraction method. अब ये कैसे काम करता है, चलिए इसको हम लोग यहाँ पर समझने का प्रयास करते हैं। इसके लिए मैं आपको एक बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन दूंगा ताकि आप पहले कॉन्सेप्ट को अच्छे से ग्रैप्स कर सकें। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं कि अगर आपको फाइंड आउट करना है फोर का square root, यानी कि फोर का square root कितना होगा, तो चलिए ये पता करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, फोर लिख लीजिए। अब इसको क्या करना है, Subtract कीजिए फ्रॉम वन से। तो वन से आप Subtract करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, थ्री मिलेगा। चलिए बहुत अच्छी बात है। अब थ्री को, इसी थ्री को Subtract करना है तो वन के बाद टू से करें क्या, नहीं। जब भी subtraction आपको करना है तो odd number से, तो वन के बाद टू आपको नहीं लेना है क्योंकि इवन नंबर है, आपको थ्री से Subtract करना है, तो कितना आ जाएगा, zero. तो देखिए जब subtraction करने पे आपको फाइनल रिजल्ट zero मिल जाएगा, इसका मतलब ये हुआ कि आप रिजल्ट तक पहुंच गए हैं, है ना। अब देखिए इसको subtraction आपने कितनी बार किया, एक तो यहाँ पर है और एक यहाँ पर, कितने बार आपने Subtract किया, दो बार, तो इसका क्या आएगा, square root टू आएगा। देखिए यहाँ पर ये जो वन है क्या है, odd number है, और ये जो थ्री है ये भी odd number है। अब वैसे बच्चे जिनको नहीं मालूम है कि odd number क्या होता है, तो इसका ये मतलब होता है कि देखिए जो टू से डिवाइड ना हो उसको odd number बोलते हैं। अब वन को टू से डिवाइड नहीं कर पाएंगे, थ्री को टू से डिवाइड नहीं कर पाएंगे, ठीक है, जो कंप्लीटली रिमाइंडर zero नहीं ला पाएगा, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, odd number बोलते हैं, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे समझ चुके हैं कि रूट फोर का जो square root है, फोर का square root कितना आएगा, टू आएगा। ये आपका फाइनल रिजल्ट है। अब जैसे कि मान लीजिए अब मैं आपको देता हूं थर्टी सिक्स का square root फाइंड आउट करने के लिए, तो अब कितना आएगा, तो बिल्कुल वही प्रोसीजर हम लोग यूज करेंगे यहाँ पे। जैसे मान लीजिए हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे थर्टी सिक्स, अब इसको Subtract पहले किससे करना है, वन से करना है, तो अब ये कितना आ जाएगा, थर्टी फाइव। वेरी गुड। अब चलिए थर्टी फाइव को फिर से यहाँ लिख लीजिए। अब इसको किससे Subtract कीजिएगा, वन के बाद टू को नहीं लेना है, किससे करना है, थ्री से, odd number को, तो क्या हो जाएगा आपका थर्टी टू। वेरी गुड। और अब थर्टी टू को Subtract किससे करना है, फोर से नहीं करना है, किससे करना है, फाइव से करना है। तो अब बताइए कितना आएगा, अगर आप इसको Subtract कर दोगे तो कितना आएगा, 27। ठीक है, अब उसी तरह से 27 को फिर Subtract किससे करना है? 6 से नहीं, किससे करना है? 7 से। तो अब यहाँ पर कितना आ जाएगा? 20। अब इस 20 को फिर Subtract किससे करना है? 9 से, 8 से नहीं 9 से। odd number है ना, देखिए 1 3 5 7 9 ये सब odd number है। अब इससे Subtract करेंगे तो कितना आ जाएगा? दैट इज 11। अब 11 को फिर किससे Subtract करना है? 11 से, 10 से नहीं। तो यहाँ पे आप देखिए Subtraction क्या आ रहा है? 0 आ रहा है। ठीक है, तो अब देखिए कि कितने बार आपने Subtraction किया यहाँ पर, 1 2 3 4 5 6, तो इसका 36 का square root क्या हो गया? 6 हो गया। ठीक है, 36 का square root क्या हो गया? 6 हो गया, क्योंकि 6 बार आप लगातार क्या किए, repeated subtraction आपने किया हुआ है। और यहाँ पे आप देखिए क्या ले रहे हैं, odd number से, ठीक है, सक्सेसिव जो odd number है उससे आप लगातार Subtract कर रहे हैं। ठीक है, इसलिए ऐसा हो रहा है। अब चलिए अगर मैं यहाँ पे कहूँ कि square root of 49 का क्या आएगा, तो बिल्कुल वैसे ही आपको निकालना है, 49 minus 1, starting from the 1, ठीक है, दैट इज 48 आएगा। अब इस 48 को Subtract किससे करना है? 3 से करना है, तो अब आपके पास कितना आएगा? 45। अब 45 को Subtract किससे करना है? 5 से, विच इज 40। अब 40 को Subtract किससे करना है? 7 से, तो 33। अब 33 को किससे Subtract करना है? 9 से, तो ये 24 आएगा। अब 24 को फिर किससे Subtract करना है? 11 से, 10 से नहीं, तो यहां पर हो जाएगा 13। उसके बाद 13 को किससे Subtract करना होगा? 12 से तो नहीं कर सकते हैं, दैट इज 13 से। यहाँ पे 0 आ गया, अब आपको रुक जाना है। अब देखिए कि कितनी बार आपने Subtract किया यहाँ पे, 1 2 3 4 5 6 7, तो इसका आपका square root कितना आ जाएगा? 7 आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए जितना भी आप Subtraction कर रहे हैं वो सब के सब क्या है? odd number है। 7 भी आपका odd number है, 9 भी odd number है, 11 भी odd number है, 13 भी odd number है। तो आई थिंक आपको ये बात समझ में आ गया होगा कि आपको किन चीजों से जो है Subtraction करना है, और तब तक करते रहना जब तक zero ना आ जाए। जब वो zero आ जाएगा तो समझ जाइए कि आपका प्रोसीजर कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, square root आपने पता कर लिया है, ये इसका मतलब होगा।
अब चलिए आपको 64 का square root पता करना है कि क्या आएगा। तो डेफिनेटली आपको Subtract किससे करना होगा, पहले 1 से। 1 से Subtract करेंगे तो कितना आ जाएगा, 63। चलिए ठीक है, अब इसी 63 से आपको किसको Subtract करना होगा, 3 से, तो कितना आने वाला है, 60 आ जाएगा। नाउ अब इस 60 को किससे Subtract करना होगा, 5 से, तो क्या आएगा, 55। और इसी 55 को फिर आपको Subtract किससे करना है, 7 से, ठीक है, तो क्या आएगा, 48। फिर इस 48 को आपको Subtract किससे करना है, 9 से, तो 9 से करेंगे तो कितना आएगा, 39। अब इस 39 को फिर Subtract किससे करना होगा, 11 से, तो कितना आएगा, 28। अब इस 28 को Subtract किससे करना होगा, दैट इज 13 से, तो कितना आएगा, 15। और इस 15 को फिर किससे Subtract करना है, 15 से, जो 0 आ गया। तो देखिए कितना टाइम्स में आपने ये किया, 1 2 3 4 5 6 7 8, यानी कि 8 बार आपने Subtract किया। तो 64 का जो square root होगा वो कितना आ जाएगा, 8 आ जाएगा। तो आई थिंक आप इस प्रोसीजर को समझ चुके होंगे कि ये कैसे बनेगा। तो चलिए एनसीईआरटी के कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर आपके पास दिए हुए हैं, इसको आप इसी मेथड के साथ बनाइए, इन सबको देखिए, इसका square root पता करने का प्रयास कीजिए कि ये आपने सीखा भी है या नहीं सीखा है।